किसान भाइयों, मैं सतीश एसटीआर खेती में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, हमने एक हाल ही में वीडियो बनाया था नई किस्मों के बारे में, जिसमें से हमने बताया था एक एक किस्म का उत्पादन आपको 100 कुंतल तक अधिकतम प्रति हेक्टेयर मिल सकता है। ऐसे में कुछ ऐसे लोग हैं जो प्रायः ऐसी उल्टी सीधी कमेंट करते हैं और उनको ऐसी बातों को समझ में नहीं आता या तो उनको हजम नहीं होता है और वो उल्टी सीधी कमेंट कर देते हैं। तो ये एक नई प्रजाति है DBW 187, जिसका अधिकतम उपज जो है छियानवे पॉइंट छः कुंतल है और हमने 100 कुंतल इसको बताया था एक बेस के रूप में, जिससे कि आप लोगों को समझ में आ जाए और यदि आप इसकी बुआई करना चाहते हैं तो आपको सही मार्गदर्शन मिले और सही दिशा निर्देश मिले। पिछले वर्ष भी एक हमने वीडियो बनाया था एच डी बत्तीस छब्बीस के बारे में, उसमें भी बहुत लोगों ने उल्टी सीधी कमेंट की थी। तो उल्टी सीधी कमेंट करने वालों से हमारा यही कहना है कि जो भी आप कमेंट करें पहले जो सच्चाई है उसके बारे में जान लें, क्योंकि जो गलत जानकारी देते, फेक वीडियो बनाते हैं, उन पर तो आप लोग कभी कमेंट करते नहीं और सही जानकारी वालों को आप लोग टारगेट बनाते हैं और किसान भाइयों को बहकाते हैं। चलिए आज हम इसके बारे में थोड़ा हकीकत दिखा रहे हैं।
यदि आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, ऑल कीजिए, जिससे आने वाली हर वीडियो आप देख पाएँ।
तो यहाँ आप देख सकते हैं ये वेबसाइट है I I W B R dot O R G. यदि आप इस पेज पे जाएंगे तो आपको इन नई वैरायटियों के बारे में जानकारी मिलेगी और उपज कितनी है, कितना क्या टारगेट है, पूरी डिटेल मिलेगी। और हम लोगों हम लोग जो हैं जो सही जानकारी देते हैं, हम सभी यूट्यूबर को तो गलत नहीं कहते हैं, बहुत से यूट्यूबर हैं जो सही जानकारी आप लोगों तक तो पहुंचाने की कोशिश करते हैं, उसमें से हम भी शामिल हैं कि आप लोगों को गलत जानकारी ना मिले या कोई गलत जानकारी है तो उससे भी आप लोगों को अवगत कराएं। तो इसमें आपको जो जानकारी मेंशन इस वेबसाइट पर है उसी मेंशन जानकारी को हम आप तक पहुंचाए हैं, जिससे आप लोगों को फ़ायदा हो। और कुछ ऐसे भाई हैं जो उल्टी सीधी कमेंट करने से नहीं चूकते हैं, क्योंकि उनका यही मकसद रहता है कि सही जानकारी किसानों तक ना पहुंचे या वो अपने को सबसे अधिक बुद्धिमान समझते हैं। तो ऐसे बुद्धिमान लोगों से हमारा यही अनुरोध है, फिर भी आप यदि कमेंट करते हैं तो सोच समझ कर करें, पहले उसकी गहराई तक जाइए, उसके बाद ही आप उल्टी सीधी कमेंट करें। फेक वीडियो यदि होगा तो उस पर आप लोग नहीं कमेंट करेंगे। इसकी पूरी डिटेल हमने दूसरी वीडियो बनाई है, उसमें दिया है कि किसानों को कितना उत्पादन मिलता है और वास्तविक रूप से इसकी अधिकतम उपज कितनी है। तो ये जानकारी भी हमने दूसरे वीडियो में स्पष्ट कर दी थी। अब एक हमने नया वीडियो डाला है जिसमें हमने इसको सीड्स आप कैसे पाओगे, कैसे आपको उपलब्ध रहेगा, इसकी भी जानकारी मेंशन करवा दी है। एग्री एडवाइज पे हमने इसकी डिटेल दी है कि आप कैसे फार्म को फिल कर सकते हैं और आपको बीज कैसे मिलेगा, पूरी डिटेल से उसका भी वीडियो देख सकते हैं। आई बटन में हम इन सारे वीडियो के लिंक दे देंगे और नीचे डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दे देंगे, जिससे आप फार्म भी फिल कर सकते हैं। और उसके जानकारी है नई किस्मों के बारे में, इसकी भी डिटेल आप वहां से देख सकते हैं और पूरी स्पष्ट जानकारी वहां तक मिल जाएगी।
तो ये जानकारी
तो आप लोगों से अनुरोध है, जो किसान भाई हमसे जुड़े हैं रेगुलर जुड़े रहिए और ऐसे बहकावे वाले फेंक जो कमेंट करते हैं, उल्टी सीधी गाली गलौज वाली कमेंट करते हैं, उन पर ध्यान न दें। और ऐसे लोगों को आप लोग भी टारगेट कर सकते हैं, उन पर टिप्पणी कर सकते हैं कि आप गलत क्यों कमेंट कर रहे हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नए वीडियो में। उन लोगों से अनुरोध है कि कोई भी जानकारी के पहले आप गहराई ज़रूर की से पता करें, उसके बाद ही कमेंट करें। धन्यवाद।